किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं papita ki top 5 ऐसी वेराइटियों के बारे में, और इनमें से कुछ ऐसी वेराइटियां भी हैं जो कि भारत की ना होकर भी हमारी भारतीय भूमि यानी कि हमारी मिट्टी में बहुत अच्छा उत्पादन देती है, हमारी क्लाइमेटिक कंडीशन को भी झेल जाती है, वायरस को भी झेल जाती है, इसमें किसी भी तरीके की बीमारियां देखने को नहीं मिलती और हमारे किसान साथी किसान भाई इसे लगाना भी बहुत पसंद कर रहे हैं। साल प्रति साल इनकी डिमांड बढ़ती जा रही है क्योंकि इनमें लागत कम लगती है, इनमें मुनाफा ज़्यादा होता है, इनमें फल अच्छे लगते हैं। मतलब कि किसान साथियों, अगर मैं बात कहूं तो एक पौधे पर 25 से 30 किलो तक उपज देखने को मिल सकती है। तो आज के इस वीडियो में बिना देरी के मैं बात करना चाहूँगा पपीते की टॉप 5 ऐसी वेराइटियां जो कि आपको माला माल कर सकती है। तो सबसे पहली हम जो वेराइटी है वो है आइसबेरी। अगर इसके फल के कलर की बात करें तो ये ऑरेंज गुदा टाइप का दिखाई देता है। 13% इसमें मिठास होती है और ये दो प्रकार में पाई जाती है, एक होती है शॉर्ट और दूसरी होती है लॉन्ग। शॉर्ट की अगर बात करें तो उसमें आपका पौधा फीमेल कहलाता है और लॉन्ग में बात करें तो पौधा पुरुष कहलाता है। अगर इसके भंडारण की बात करें तो अगले में हम आपको जो बताने वाले हैं ना, उनसे थोड़ा इनका भंडारण कम देखने को मिलता है, लेकिन किसान साथियों आप इसकी हार्वेस्टिंग 210 से 220 दिनों के अंदर ले सकते हैं, जो कि आपको फायदा पहुंचा सकती है। किसान साथियों की वायरस इसमें बहुत कम मात्रा में आ सकता है, यानी कि आप ना के बराबर इससे समझिए कि आपके पौधे में वायरस नहीं आएगा। इसलिए अगर आप चाहें तो आप अपने खेत में इसकी बुआई कर सकते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों रेड लेडी यानी हमारी जो दूसरी वैरायटी है, ये भी हमारी पहली वैरायटी से कुछ कम नहीं है। अगर इसके फल की बात करें तो इसमें लाल कलर का आपको फल देखने को मिलता है काटने पर अंदर से, और इसमें मिठास भी 14% होती है। इससे पहले हमने जो आइस बेरी देखी उसमें 13% मिठास थी, लेकिन अगर इसके आकार की बात करें तो इसका आकार भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है। साथियों इसका फल 2 से 2.5 किलो तक का हो सकता है और इसमें भंडारण भी बहुत अधिक मात्रा में आपको देखने को मिलता है। किसान साथियों अब बात करते हैं हमारी तीसरी वैरायटी यानी विनायक के बारे में। ये बहुत अच्छी वैरायटी है, हालांकि भारत में कम मात्रा में इसको लगाना पसंद करते हैं किसान साथी, लेकिन आपकी मिट्टी को सूट कर गई तो बहुत अच्छा उत्पादन ये भी दे सकती है। अगर इसके फल की बात करें, गहरा ऑरेंज कलर आपको देखने को मिलता है और इसकी मिठास की बात करें तो बहुत अधिक मात्रा में इसकी मिठास भी आपको देखने को मिलती है। किसान साथियों भंडारण इसका बहुत अधिक मिलता है और अगर बात करें इसके आकार की तो ये अंडाकार आपकी दिखाई देती है। इसके फल का वजन 2 से 2.5 किलो तक का आपको देखने को मिल सकता है।
अगर इसके हार्वेस्टिंग की बात करें किसान साथियों तो 210 से 240 दिन के भीतर आप हार्वेस्टिंग ले सकते हैं, जो कि हमारी आइस बेरी वैरायटी से तो कम नज़र आता है, क्योंकि हमने आइस बेरी वैरायटी में 210 से 220 दिन के अंदर हार्वेस्टिंग ली थी। वहीं पर इसमें 210 से 240 दिन तक का टाइम आपको देखने को मिल सकता है। यानी किसान साथियों, हर तरीके से आपके मज़े ही हैं। अगर आप इसकी खेती करते हैं तो आपको उत्पादन अच्छा देखने को मिलेगा। किसान साथियों, अब बात करते हैं हमारी पांचवी वैरायटी यानी पूसा डेसिलियस के बारे में। इसका फल गहरा पीला दिखाई देता है अंदर से और इसका आकार थोड़ा लंबा दिखाई देता है। वहीं पर इसके फल की आकार की बात करें तो थोड़ा सा ये मात खा जाता है हमारी टॉप तीन वेराइटियों से। का फल केवल एक से दो किलो के बीच में आपको देखने को मिलता है। इसका भंडारण बहुत अधिक देखने को मिलता है। वहीं ये पौधे बहुत अच्छे दिखाई देते हैं, यानी कि एकदम स्वस्थ टाइप के पौधे दिखाई देते हैं, कभी भी मुरझाते नहीं है। तो आप इनकी भी बुआई अपने खेत में कर सकते हैं। अब बात करते हैं पांचवी वैरायटी यानी पूसा मजिस्ट्री के बारे में। पपीते की ये वैरायटी आजकल किसान इतनी ज़्यादा मात्रा में लगा रहे हैं जिसका कोई भी हिसाब नहीं है और इस वैरायटी से बहुत अच्छा उत्पादन भी ले रहे हैं। किसान साथियों, इस वैरायटी की एक बहुत खास बात है कि इसका आकार बहुत लंबा होता है। जितने भी हमने अभी चार वैरायटियाँ देखी के तुलना में बहुत कम देखने को मिलता है और पूसा मजिस्ट्री का आकार बहुत लंबा दिखाई देता है। हालाँकि ये वजन में उनसे मात खा जाती है। प्रति फल का वजन एक किलो से लेकर ढाई किलो के बीच ही होता है, यानी कि अधिकतर फल का वजन आपको केवल एक किलो ही देखने को मिलेगा। तो किसान साथियों, फिर भी अगर आप चाहें तो बुआई कर सकते हैं और इससे अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। किसान साथियों, आज के हमारे इस वीडियो में हमने आपको टॉप पाँच वेराइटियाँ बताई हैं। आप इनमें से किसी का भी चयन करके बहुत अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि एक बार आप अपनी मिट्टी की पहले जांच करवा लीजिएगा, उसके अनुसार ही आप इनमें से किसी वैरायटी का चयन कीजिएगा। तो किसान साथियों, आज के हमारे इस वीडियो में केवल इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल किसान भाई से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। किसान साथियों, धन्यवाद। जय जवान जय किसान। आपसे फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। धन्यवाद।